नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल कुचामन ओनलाइन कलासेज में दोस्तों आजगा हमारा टोपिक रहेगा हिंदी व्याकरण का नेक्स टोपिक जो है सर्वे नाम इससे पहले हमने पढ़ लिया था संग्या के बारे में जिसका वीडियो आपको जिसकी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिपिशन में मिल जाएगी जहां से आप उस वीडियो को देख सकते हैं तो दोस्तों आज हम देखेंगे सर्वे नाम इसे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो चैनल को सस्क्राइब करें और सस्क्राइब करने के बाद बेल आइकन जुरूर दबाए जिसे आने वाले हर निव वीडियो के आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे दोस्तिव सर्वे नाम के बारे में हम पूरी डिटेल से आज जानकारी प्राप्त करेंगे तो आप वीडियो को अन तक देखते रहें दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं यहां पे कि हमारे आ रहा है नाम सर्वे नाम कि सर्वे नाम किसें कहा जाता है तो दोस्तों वे सब्द जो संग्या सब्दू के इस्तान पर प्रियुक्त होते हैं सर्वे नाम कहलाते हैं किन को का जाता है सर्वे नाम, सर्वे नाम का जाता है कि वे सब्द, कौन-कौन से जैसे कि कोई भी हम सब्द ले ले, कि हम सब्द ले ले कि वह, कि वह, ये वह क्या है, तो दोस्तों सर्वे नाम सब्द है ये, कैसे है, कि अगर हम एक वाक्य ले ले, कि रमेश ने कहा कि वह ग संग्या सब्दू के इस्तान पर प्रियुक्त होते हैं रमेश क्या है यहां पर रमेश हमारे यहां पर संग्या है और आगे वह गीत गा रहा है रमेश गीत गा रहा है कि जगे वह गीत गा रहा है तो वह क्या हो जाएगा यहां पर सर्वinhaam तो वे सब्द जो संग्या अच्ब्दू के इस्थान पर प्रियोगत होते हैं सर्वऑनाम कहलाते है अर्थार्थ वाक्य में संग्या की पुन्रावर्ती या आवर्ती दोस्त को दूर करने के लिए संग्या के इस्तान पर प्रियोग किये जाने वाले सब्दू को सर्वे नाम कहते हैं सब नामों के इस्तान पर जिन सब्दू का प्रियोग होता है वे सर्वे नाम कहलाते हैं अब दोस्तों हम एक जामपल से समझते हैं कि यह सर्वनाम संग्या के सब्दू पर किसे प्रियोग किये जाते हैं। विष्णू विदाले जाता है वह वहाँ पढ़ता है। यहाँ पे दोस्तों पहले वाक्य के अंदर विष्णू है संग्या, विदाले है संग्या। और दूसरा वाकिय है वह वहां पढ़ता है विशनों की जगे हम देख रहे हैं कि वह सबद प्रियोग किया जा रहा है और विदाले की जगे क्या किया जा रहा है वहां प्रियोग किया जा रहा है अतहे है वह और वहां संग्यों के इस्तान पर प्रियोगत हुए है वह क्या है सर्वे नाम किसके लिए प्रियुक्त हुआ है यह प्रियुक्त हुआ है रमेश के लिए तो यहां पर वह हो गया है सर्वे नाम तो दोस्तों आपको भी समझ में आ गए होंगे कि सर्वे नाम किसे का जाता है कि सर्वे नाम का जाता है कि जो हमारे संग्या सब्द हो आगे हम देखते हैं कि सर्वनाम कितने परकार के होते हैं तो दोस्तु हिंदी के अंदर छे सर्वनाम होते हैं कितने होते हैं छे सर्वनाम होते हैं दोस्तु जो सर्वनाम होते हैं ये छे होते हैं और इनको याद करने की एक ट्रिक है जिसके दोरा आप असनी से इनके नाम या गया एक पुरुस है जो निज पर्षन के सम्मंद में निष्चे और एनिष्चे की स्तती में फस गया पुरुस से पुरुस वाचक सर्वे नाम निज से निज वाचक सर्वे नाम पर्षन से पर्षन वाचक सर्वे नाम सम्मंद से सम्मंद वाचक सर्वे नाम निष्चे से नि निश्चे वाचक सर्वे नाम यह हो गए हमारे छे परकार के सर्वे नाम पर्षन वाचक सर्वे नाम सम्मंद वाचक सर्वे नाम पुरुस वाचक सर्वे नाम निश्चे वाचक सर्वे नाम और निज वाचक सर्वे नाम अब हम बारी-बारी से एक-एक सर्वे नाम को देखे सबसे पहले हम देखेंगे पुरु स्वाचक सर्वे नाम तो दोस्तों पुरु स्वाचक सर्वे नाम किसे का जाता है जिन सर्वे नामों का परियोग बोलने वाले सुनने वाले या अन्य किसी वेक्ति के इस्तान पर किया जाता है उन्हें पुरु स्वाचक सर्वे नाम किसे क आ जाता है कि वे सर्वे नाम जिनका परियोग बोलने वाले सुनने वाले या अन्य किसी वेक्ति के इस्तान पर किया जाता है उन्हें पुरुस्वाचक सर्वे नाम कहते हैं दोस्तों जो पुरुस्वाचक सर्वे नाम होते हैं ये तीन परकार के होते हैं और इनमें पहला है उत्तम पुरुस्वाचक सर्वे नाम, वे सर्वे नाम सब्द जिनका परियोग बोलने वाला वेक्ति स्वम अपने लिए करता है, जो हम बोलते हैं, वो अपने स्वम के लिए परियोग करते हैं, तो उनको क्या कहते हैं उत्तम पुरुस्वाचक सर्वे नाम कहते हैं जैसे हम देख सकते हैं मैं हम मुझे मेरा हमारा हमें हमको आदी ये क्या है उत्तम पुरुस्वाचक सर्वे नाम है उद्धारन के लिए हम देख सकते हैं मैं अपने गाहूं गया क्या मैं अपने गाउं गया तो दोस्तों इसके अंदर मैं आ रहा है मैं क्या है यहां पे मैं है एक सर्वे नाम और कौन सा है उत्म पुरुस्वाचक सर्वे नाम है मैं का प्रियोग किसके लिए करें स्वेम के लिए जो बोल रहा है वो खुद के लिए ही इसका प्रियोग कर रहा है कि मैं अपने गाउं गया तो ये हो गया हमारा उत्तम पुरुस्वाचक सर्वनाम आगे जो हमारा पुरुस्वाचक सर्वनाम है उसका दूसरा भाग है मद्यम पुरुस्वाचक सर्वनाम मद्धिम पुरुस्वाचक सर्वनाम किसे कहते हैं वे सर्वनाम सब्द जो सुनने वाले के लिए प्रियुक्त किये जाते हैं जो सुनने वाले के लिए प्रियुक्त किये जाते हैं उनको कहते हैं क्या कहते हैं उनको मद्धिम पुरुस्वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे तुम तुम तेरा तुमारा तुझे तुमे आप आपका अपना आपको अपने आदी ये होते हैं हमारे मद्यम पुरस्वाचक सर्वनाम सबद उदारन के तोर पर हम देख सकते हैं तुम बहुत अच्छा बजाते हो क्या कि तुम बहुत अच्छा बजाते हो सुयम के लि के कहा हमारा मद्यम पुरुस्वाचक सर्वनाम अब हम आगे देखते हैं तीसरे परकार का सर्वनाम है वो पर किसरे कारगा जो हमारा पुरुस्वाचक सर्वनाम है वो है अन्य पुरुस्वाचक सर्वनाम कौन सा है अन्य पुरुस्वाचक सर्वनाम वे सर्वनाम सब्द जिनका प्रियोग बोलने तता सुनने वाले वेक्ति किसी अन्य वेक्ति के लिए प्रियोग करते हैं उन्हें क्या उन्हें उनको उसको आदी ये है अन्य पुरस्वाचक जो सर्वनाम है उसके सब्द एक्जामपल से हम देखते हैं इसको उन्हें अपनी गलती का एसास है क्या है उन्हें अपनी गलती का एसास है ये किसी अन्य वेक्ति के लिए पर्योग कर रहे हैं कि उन्हें अपनी गलती क एसास है तो उन्हें क्या हो जाएगा यहां पे अन्य पुरुस्वाचक सर्वनाम सब्द हो जाएगा तो दोस्तों यह हो गया हमारा पहला जो पहला हमारा सर्वनाम है पुरुस्वाचक सर्वनाम वो अब हम आगे देखते हैं दूसरे परकार का सर्वनाम है वो दूसरे परका प्राणी वस्तु का बोध कराते हैं उन्हें निश्चे वाचक सर्वनाम कहते हैं जो दूरवर्ती या समीवपर्ती वेक्ती प्राणी वस्तु का बोध कराते हैं उन्हें निश्चे वाचक सर्वनाम कहते हैं कौन-कौन से होते हैं ये वे ये वे इस उस अधी जैसे एक्जाम रहा है यह आ रहा है वह आ रहा है यहां पर आपको समीपुर्ति या दूरवर्ति जो वेक्ति प्राणी वश्त वह उसका बोध हो रहा है यह मेरा गर है तो क्या कि समीपुर्ति बता रहा है तो यहां पर क्या हो जाएगा यह जो निश्चे वाचक सर्वनाम सब्द हो जाएग एनिश्चे वेगती वस्तू गटना के लिए आने वाले सर्वनाम सब्द एनिश्चे वाचक सर्वनाम कहलाते हैं जैसे कोई गहारा है राम कुछ खा रहा है तो दोस्तु यहां पर देख रहे हैं आप कोई कुछ क्या है यह एनिस्चे वाचक सर्वे नाम कोई गार है कोई गार है एनिस्चे कोई गार है आपको पता नहीं है कि कोन गार है कोई गार है तो क्या हो जाएगा एनिस्चे वाचक सर्वे नाम राम कुछ खा रहा है क्या खा रहा आपको कुछ पता नहीं है कुछ खा रहा है तो कुछ क्या हो जाएगा एन निश्चे वाचक सर्वे नाम आगे हम देखते हैं चोते परकार का जो हमारा सर्वे नाम है वो पर्षन वाचक सर्वे नाम तो दोस्तों पर्षन वाचक सर्वे नाम किसे कहा जाता है वे सर्वे नाम जो परसन का बोध कराते हैं या वाक्य को परसन वाचक बना देते हैं उन्हें परसन वाचक सर्वनाम कहते हैं जो सर्वनाम सब्द होते हैं वो हमें किसी परसन या परसन वाचक वाक्य बना देते हैं उनको क्या कहते हैं परशनवाचक सर्वनाम केते हैं, जैसे हम देख सकते हैं कौन, किसे, किसने, क्या, कब, यह क्या है, परशनवाचक सब्द है, अब हम उद्धारन के लिए देखते हैं, तो दोस्तों, कौन आने वाला है, वे क्या लाया है, दो वाके लिए करा रहे हम, कौन आने वाला है, यहा आपक क्या क्या है क्या है एक पर्शनवाचक सब्द तो पर्शनवाचक सर्वनाम हो जाएगा दोस्तों आप दो वाक्य ले रहे हैं इन्हीं में आप देखिए कि जो कोहन है ये संजीव के लिए प्रियुक्त हो रहा है और क्या है क्या क्या लाया है ये किसके लिए प्रियुक हो रहा है आगे हम देखते हैं हमारा पांच नमर का जो सर्वे नाम है वो संबंद वाचक सर्वे नहां संबंद वाचक सर्वे नाम किसे का जाता है जिन सर्वे नाम सब्दू का परियोग संबंद परकट करने में किया जाता है अत्वा जो परधान वाक्य से आस्रित वाक्यों को समंद जोडते हैं जो हमारा परधान वाक्य होता है उसका आश्रित वाक्य से समंद जोडते हैं उन्हें समंद वाचक सर्वनाम कहते हैं जैसे की हम देख सकते हैं जो वह जो सो जिसें जो जैसा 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 जिसको उसको जिसें उसें जिसकी उसकी जितना उतना जिसें वही जिसें उसें तेते जेते जैसे वेसी जिसने उसने ये आद्धी सब्द होते हैं जो क्या होते हैं समंध वाचक सरो नाम के सब्द होते हैं जैसे हम एक्जाम्पल से देखते हैं जो करेगा सो बरेगा जो करेगा जो जैसा जो करेगा सो बरेगा जैसा करोगे वैसा बरोगे जितनी लंबी चादर उतने ही पेर पसारो तो यहां पे दोस्तों आ रहे हैं जितनी उतने जो सो ये सब्द क्या होगे है हमारे सम्मंद वाचक सर्वनाम सब्द होगे है तो यहां पे कौन सा सर्वनाम होगा सम्मंद वाचक सर्वनाम होगा आगे हम देखते हैं निजवाचक सर्वनाम जो हमारा अंतिम परकार है सर्वनाम का निजवाचक सर्वनाम वे सर्वनाम जिने करता द्वारा स्वम अपने लिए प्रियुक्त किया जाता है निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं जैसे हम देख सकते हैं मैं आप हम स्वम खुद अद ये क्या है निजवाचक सर्वनाम सब्द है अब हम एक जामपल देखते हैं, मैं अपना काम स्वयम करता हूँ, यहां पर करता स्वयम के लिए प्रियुक्त कर रहा है कि मैं अपना काम स्वयम करता हूँ, तो यहां पर मैं क्या हो जाएगा निजवाचक सर्वनाम, हम खुद ही इदर आ गए, हम क्या है खुद ही इदर आ तो यहां पे हम क्या है नीजवाचक सर्वनाम है इन दोनों वाकियों में स्वयम खुद नीजवाचक सर्वनाम सब्दू का प्रियोग वह है इसका प्रियोग तीन पुरसों में उत्तम मद्देम अन्य में होता है अत्य कई बार नीजवाचक जो सर्वनाम है को निजवाचक सर्वनाम है मैं अपने आप ही कर लूँगा ये क्या है निजवाचक सर्वनाम है निजवाची सर्वनाम आपको परियोग मध्यमपुरस सर्वनाम तो के लिए परियोग किया जाता है इस अनुचित परियोग के कारण आप सर्वनाम में मध्यमपुरस की ब्रांती होती है इस ब्रांति के प्रियोग के द्वारा एवं बल विरोध के द्वारा इस पेस्ट किया जाता है नोट एक बात आपको ध्यान रखनी है निजवाचक सर्वनाम आप निते एगवचन होता है किन्तु सम्मान वेक्त करने के लिए आपको बवचन मना जाता है किसी भी सबद लगा दिया जाए कौन सा सबद लोग अगर लोग सबद लगा दिया जाता है तो वे निते बहु अचन हो जाता है आप लोग आप एक वचन होगा लेकिन अगर आप आप लोग लगा दोगे तो ये क्या हो जाएगा बहु अचन हो जाएगा तो दोस्तु ये वीडियो आ आपको कैसा लगा आप कमेंट करके जरूर बताएं नेक्स्ट हमारा वीडियो रहेगा विसेशन के बारे में दोस्तु वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें और अपने दोस्तु के साथ सेर करें धन्यवाद